आपको बता दे उत्राखंच के सीम तीरत सिंग रावत का एक बड़ा वैयान सामने आया है उन्होंने कहा कि कुम्ब में कुरोना मामले पर बड़ोतरी नहीं होगी, कुम्ब की तुलना मरकज से नहीं कर सकते हैं आपको याद होगा मरकज के दौरान जब एक कमरे में खटा जमाती हुए थे उसको लेकर बहुत जाड़ा बबाल हुआ था आप तीरत सिंग रावत कह रहे हैं कुम्ब खुले में हो रहा है, किसी बंद कमरे में नहीं, इसलिए लोगों को कुरोना नहीं होगा यहाँ जो लोग आएंगे, डुपकी लगाएंगे, वो मागंगा से आशिरवाद लेकर जाएंगे कुरोना नहीं, लगातार कुम्ब में लोगों का जुटना शुरू है, घाटों पर हजारों की संख्या में लोग जाकर डुपकी लगा रहे हैं उसी पर सफाई देते हुए, उत्तराखन के सियम, तीरय सिंग्रावत ने बड़ा बयान दिया है काये कि कुम्ब की तुलना मरकस से तो कता ही नहीं किये जा सकती, क्योंकि ये खुले एरिया में है जबकि मरकस में चुप जमाती खटा हुए थे, वो बंद कम रहा था, इसलिए कोरोना फैला बुझे पड़े थे, मार गवना का, अबड़ा धारा का पूरी तरह बहाव, आसिर्वार ये सम लेके जाएंगे तो उससे तुलना नहीं का नीची है, ये बल्कि होने नीची है, उससे तुलना तो बिशे जोटते हैं तीरस सिंग रावत ने एक तरीके से सफाई दी है, क्योंकि पब्लिक जोमेन में लगातार सवाल हो रहा था, कुम्ब को लेकर चुनावी रैलियों को लेकर, क्या इन चीजों से कोरोना नहीं पहल रहा, इसलिए सफाई देनी पड़ी है आगे बढ़ते हुए आपको समझाना जरूरी है कि आसी कौन-कौन सी चीज़े हैं जिन से कोरोना लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, और इसलिए सवालों के गेरे में तीरस सिंग रावत भी थे, कुम्ब का मेला इसी दोरान हुआ, जहां लोग हजारों की संख्या म एक हाट पर पहुंच रहे हैं, गंगा में डुपकी लगा रहे हैं, साथी चुनावी रैलियां, पांच राजो में, विदान सबा चुनाव, जहां जहां रैली हो रही है, वहां भी सोशल डिसेंसिंग दूर दूर तक नजर नहीं आता। तो कुछ हद तक कोरोना पर लगाम लगाई जा सकती है। कि अगर है, साथी केंडरे और राजी सरकारों में कई जगे पर साल में लगातार सरकार अपील कर रही है। आई टीवे नेटवर्ग भी आपसे यही अपील कर रहा है कि कुरोना की जंग अगर हमें जीतनी है तो हमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, मास्क लगाना है, जब तक जरूरी ना हो अपने घरों से बाहर ना निकलें और अगर घर से बाहर निकलते हैं तो एतियाद जरूर बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हुए कुछ बड़ी खबरे हैं और कुछ खास तस्वीर आप तक पहुंचाना जरूरी हैं जिससे आप डरेंगे जरूर, लेकिन हम चाहते हैं कि डर आप में पैदा हो ताकि आप सामधांग हो जाए, गोपाल में 6 दिन का कोरोना क कफ्यू लगा दिया गया है, 13 तारीक से लेकर 19 अपरेल तक कोरोना कफ्यू रहेगा, जिसमें सकती और ज्यादा बढ़ जाएगी, मिलकुल 19 अपरेल, सुबा 6 बजे तक ये सकत पावंदी जारी रहेगी, किराना दुकानों से होम डिलिवरी की हलाकि सुधा आपको मिलती र लगाई गई है, जो एमर्जनसी सेवाएं हैं, वो भी चालू रहेंगी, लेकिन फिलहाल 6 दिनों का करोना कर्फ्यू वोपाल में लगा दिया गया है अना वश्यक निकलने वालों पर चलानी करवाई की जा रही है, और उनको वापस भी लोटाये जा रहा है, और भी कारणनी करवाई हैं, यहां पर लोगों पर की जा रही है, हम जानते किस तरह की करवाई की जा रही है, सर यहां किस तरह की चेकिंग की जा रही है, और क्या क करोंस फ्रक्राइबुअ आपको बता दूं कि यहाँ पर सब्स के दूद्र की दूद्र को चूटडी गई थी, दुकाने खुली रहेंगी रात को आठ बजे तक इसके लाबा अगर लिवर काटेगरी के लोग हैं बाहर जा रहे हैं काम से उनको चूट दी गई ये सरकारी शास्की कर्मचारियों को छूट दी लोग अभी फिलाल मानने को तयार नहीं है साथ दिन का कर्फियू यहाँ पर लगाये गया है और जरूरत इस बात किये कि प्रशाजन को कर्फियू गाइडलाइन का पालन कराने के लिए और भी सक्त होना पड़ेगा कैमरा परसन सुनील वर्मा के साथ बिरजेश जैन इंडिया नियूज भो और वोपाल से हमारे साथ कुलबूशड जूट चुके हैं जब कि अंकिता रायपूर से जुड़ी हुई है सबसे पहले कुलबूशड आपके पास आना चाहेंगे बदबदा की हमने तस्वीरे देखी हैं बेहत जरावनी तस्वीरे हैं अपने लाशुक अंतिम संस्कार करने के लिए लोगों को घंटों घंटों इंतिजार करना पड़ रहा है इस्थिती फिलहाल अब आब भोपाल में क्या देख पा रहे हैं छे दिन का जब कौफ्यू लग जाएगा उसके बाद क्या पाबंदिया बढ़ जाएंगी क्या सुद्ध हैं लोगों को मिलती रहेंगी जरा विस्तार से बताईएगा बिल्कुल अभी तक तो हमने ये देखा है कि सिनेमा हॉल में टिकेट के लिए वेटिंग देखी जा सकती थी लेकिन अब मदबदेश की वो इस्तिती है क्योंकि हॉस्पिटल में बैड मरीजों को उपलब्द नहीं हो रहे हैं संक्रमा इतनी तेजी से खेलता हुआ नजरा रहा है सरकार की तरफ से मदबदेश में एक लाग बैड की विवस्ता गौर्मेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल में की गई है ऑक्सीजन की कमी देखी जा रही है ऑक्सीजन पूरी तरीके से सप्लाई जो है दस से बारा मरते हुए नजरा रहे है हमारे हॉस्पिटल में प्रती दिन ये आकड़ा 20 के उपर पहुँच रहा है तो साब तोर पे शम्शान घाट की अगर सबसे पहले बात की जाए तो प्रती दिन 50 से अधिक संक्रमित मरीजों की डेट बोडी जलाई जा रही है अब मद्देश में कोरोना समलते हुए नजर नहीं आ रहा है क्योंकि इंजेक्शन की काला बजारी हो रही है दवाईयों की काला बजारी हो रही है ऑक्सिजन सप्लाई जो है फुलबूशन और अंदाजा हम लगा सकते हैं रायपूर से अंकिता हमारे साथ हैं अंकिता 36 गड़ में वो कौन-कौन से शहर है जो ज़्यादा प्रभावित हैं सकती आने वाले दिनों में और क्या भढ़ने वाली है एतियातन अच्छा बिलकुल अगर बात की जाए तो राज़ानी रायपूर सबसे ज़्यादा क्रोना के प्रकोप पे है क्योंकि रोजाना यहाँ पर करीब 2-3,000 लोग कोविट पॉजिटिव निकल रहे हैं लेकिन स्थिती को देखते हैं फिर से एक बात दुर्ग में जो है दस दिनों के अतिरिक्त जो है लॉगड़ा दिया गया है सबसे बड़ा अंबेट का रस्पताल है वहाँ पर मरीजों को ऑक्सीजन की कमी लगतार देखने को मिल रहे है स्थिती इतनी बिगड़ी ही है कि लोगों को वहाँ पर बैट उपलब्द नहीं हो पा रहा है अगर आकड़ों की बात कीज़े हैं मृत्यू की आकड़ों की बात कीज़े तो रोजाना 150 की करीड जो है लोगों की कोरोना से मौत हो रही है और स्थिती इतनी बिगड़ चुकी है कि लोगों को अब लाश की अतनी संस्कार करने के लिए जगा नहीं मिल रहा है जिसके कारण सरकार को अब नीजी जगों को जो है और दिक्रित करना पर रहा है कि डिलिवरी आपके घर हो जाएगी किराना के सामान आप तक पहुंच पाएंगे इसके अलावाद दूद की दुकान खुली होगी सबजी और फल की दुकान भी खुली होगी बिल्कुल साथी आपको मैटकल की सुविदा भी मिली रहेगी लेकिन लापरवाही कम की जा सके इस चेंड को तोड़ा जा सके डॉक्टर विवेग गुपता हमारे साथ बने हुए है डॉक्टर अरुन अपांडे भी हमारे साथ जुड़े हुए है अगर आज ये वो स्टेज है तो हमें क्या करना चाहिए ताकि अगर संक्रमित हो भी जाएं तो सर्वाइव कर जाएं लेकि ऐसा है ये बड़ा ही टिपिकल कॉर्शन है और मैं इस तो सब्ते बताना चाहूँगा कि ये कोरना जो सेकेंड वेव आई है इसकी mortality या इसके गंबीरता होने की chances फुराने वाले कोरना से थोड़ा कम हैं तो बहुत ज़्यादा भेवीत ना हुई है जैसे प्रदामंत्री ची कहते है precaution लिए पैनिक ना हो, पीफ़ पैनिक पीफ़ प्रकॉर्शन है लेकिन सबसे important बात यह है कि सबकों पता है समय सेनकाइजिशन दवाईया जो जरूरी है मैं तो यह कहता हूँ कि जो दवाईया है जिसमें आईवर मेक्टिन दवा है और बाकी एक अंकिबाइक है जो औक सी इसब है रेमडेस्विर नाम की एक दवा है जो कि फर्स्ट वीक में देने से पेशिंट सीरियस होने से काफी बस सकता है अब उसमें प्रॉलम यह है कि उसको भरती करना पड़ता है बेट्स की कमी वैसे ही बहुत जादा है अब वो उसका तरीका एक ही हो सकता है कि there should be some way by government or by private hospitals by doctors यह अगर किसी patient का बेंट नहीं मिल रहा है तो रेमडेस्विर intravenous दवाज दिन में एक ही बार दी जाती है इसको अगर हम घर पे दे दे पेशिंट को छे दिन के लिए देना या पास दिन के लिए के वल काफी लोग सीरिस होने से बस सकते हैं तो इसके लि रेमडेस्विर जाम की लवाज जो की एंटी वाइरल मेडिसिन है एक औरल मेडिसिन आती है फैवी पेराविर वो तो औरल खा रहे लेकिए उसकी एफिकेसी उतनी ज्यादा नहीं है अगर हम रेमडेस्विर दे पाएं और गौवर्मेंट इस तरह सोचे लिए बैर्ज अरे पाइब और गौवर्मेंट के साथ साथ आबागी डॉक्टर के साथ साथ बागी प्राइविट होस्पिकल साथ साथ नर्सिंग के साथ यह गोजारिश करूँगा कि इस तरह कोई सिस्टम निकाला जाए कि हम पेशन स्कोई इससे लाज कर पाएं दूसरी बात यह बचे की य वोम कोरेंटाय में लोग हैं उनको उनके बाकी रिष्टदारों को कैसे बचाया जाए बाकी दो साथ रह रहे हैं उनको कैसे बचाया जाए तो 24 आवर्स मास्क पहनना जरूरी है 24 मतलब 13 हमें की बात नहीं कर रहा हूं है और अब देखिए बाकी बाते तो आप लोग बता ही है टेलिविजन पर कि कितनी भीड़ है शादी आए हैं हो रही हैं प्रोग्राम हो रहे हैं रैली हो रही है उनको तो रोकना ही है लेकिन अगर जैसे मैं भी खुद हूँ है मॉस्टो वेरी कैस्जूल मैं भी सोचता हूं कि जब मैं ऑस्पिटल में राउंड लेता हूं अभ कि अगर बैस कमी हो गई फिर मॉटल्टी इतनी बढ़ जाएगी कि हमको रोकना बड़ा बुर्ष्टिल हो जाएगा इसलिए मैंने दो बाते बताएं इस माध्यम से आयावर मेकिन टैबलेट फैबी पुरा फिर भी शुरू में देदें फैवी फ्लू अगर फैवी फ्लू स से जुड़ा हुआ ही एक सवाल अब मेरा डॉक्टर अरुन पांडे से भी है चुकि अभी जैसे डॉक्टर अरुन को आपकी जिगा विवेक गुपता हमें बता रहे थे कि जो कोरोना पेशिंस है बहुत सारे ऐसे लोग है चुकि बेट्स की कमी पड़ गई अपने घर में खुद को आइसोलेट कर रहे हैं सिल्फ कॉरिंटीन हो रहे हैं ऐसे में जो लोग उनकी देखभाल करते हैं अतियातन उन्हें कैसे अपने आपको बचाना है क्योंकि संक्रमण का खत्रा सबसे जादा उनके लिए ही बढ़ जाता है जी देखे तब से पहली बात तो शुरुवात में यहां से करूँ कि जैसे ही आपको तबियत खराव या सिम्टम्स अपियर होते हैं आप टेस्ट कराए हैं कराने जा रहे हैं उसी दिन से यह अपने आपको मान लेना है जिस दिन से सिम्टम्स आया है कि आप कोविट से कोव को पॉल्सक्राइब तब इसम्य आप पउर्द्री संगरें कि अगर उसी समय हम अपने आप को आइस्वाल करें तो जाईज ही बात हैं हम एक इस फ्रत करेंगे मैंने बताया ना कि पहले ही मास लगा के तो आपको काम उनके साथ अगर आपको खाना देना है तो आप उनको ये दरवाजा खोले खाना वहां रख दिया जाए वो खुद ले लेंगे मास लगा के उनके उनसे बात भी करना है तो पुछी दूरी बना के दूर से बात कर सकते हैं उनके रूम तक जाने की जोरत नहीं है आप फिजिकल टेंडिंग दूरी रखके मास लगा के आप और और मैं एक ची और पूलता हूं कि अगर आपके घर में 45 साल को उपर कोई भी है तो इस समय वैक्सिनेशन लेना जरूरी है आप वैक्सिनेशन सेंटर पे जाईए अपना वैक्सिन जरूर लीजिए क्योंकि मैं बार बार ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वैक्सिनेशन के साथ इस कोरोना के सिवियल्टी को रोका जा सकता है मैं यह नहीं कह रहा हूं क कि वैक्सीन लेने का मतलब कि आप आपको कभी इंफिक्शन होगा ही नहीं आप खुले हो के खुब भूमो ऐसा कुछ नहीं कि रहा है। खोल दिया गया। अगर 2400 घंटे अंतिम संसकार करने वाली भट्टियां जल रही हैं और वो भट्टियां पिघल रही हैं तो ये खतरनाक संकेत हैं। साब्धान रहे हैं अपने परिवार का खयाल रखिये। खudव शुले हैं धरिवार के घाषब 25 छोस परिवार क्वा भट्टिये नहीप के खवार नहीं पाधिये।